अगर आपकी डिलीवरी जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर में होने वाली है, यानी कि आने वाले महीने में होने वाली है, तो आपको कुछ बातों का ज़रूर से ज़रूर ध्यान रखना है ताकि आपकी normal delivery हो पाए। अगर ये सारे चीज़ आप में ठीक रहेंगे, इसको समय रहते आप ठीक कर लेती हैं तो आपको normal delivery हंड्रेड परसेंट होगा ही होगा। अगर ये सारे कमियाँ, इसमें से कोई भी एक दो कमी आपके अंदर रहेगी तो आपकी normal delivery नहीं हो पाएगी, डॉक्टर आपकी normal delivery नहीं करेगा। अगर आप normal delivery की इच्छा रखती हैं तो ये सारे चीज़ें आप अभी से ठीक करना शुरू कर दें। सबसे पहला चीज़ तो ये है कि अगर आपका शिशु आड़ा, तिरछा, उल्टा यानी कि स्फेलिक पोजीशन में है, ट्रांसफ़र पोजीशन में है, यानी कि normal delivery की पोजीशन में अभी तक नहीं आया है, डॉक्टर ने आपको बताया है कि आपका शिशु आड़ा, तिरछा, उल्टा है, तो आपको बहुत सी सावधानियाँ रखने की इस समय ज़रूरत है ताकि आने वाले तीन महीने, दो महीने में आप अपने शिशु का जो पोजीशन है, उल्टा है, आड़ा है, तिरछा है, उसको आप ठीक कर सकें। इसके लिए आप इंडियन टॉयलेट का इस्तेमाल कर सकती हैं। इसमें क्या होता है, इंडियन टॉयलेट में आप बैठेंगी तो आपके वेजाइना पे भी प्रेशर पड़ता है, आपके शिशु पे भी दबाव पड़ता है, तो हो सकता है कि दब के आपका शिशु अपना जो है पोजीशन है वो चेंज कर ले। इसके बाद आपको अपने शिशु के वेट को भी ख्याल करना है। अगर आपका शिशु का वेट कम रह जाएगा तो भी आपकी normal delivery नहीं हो पाएगी, क्योंकि आपका शिशु normal delivery की पोजीशन में आएगा नहीं तो normal delivery होगी कहाँ से। इसके बाद आपको अपने वेट को भी कंट्रोल करना है। आपको अपना वेट ना तो ज़्यादा बढ़ने देना है और ना तो ज़्यादा कम होने देना है। अगर ज़्यादा बढ़ेगा तो भी normal delivery नहीं होगी, अगर कम रह जाएगा तो भी आपको normal delivery नहीं हो पाएगी। इसके बाद इस समय आपको ठंडा अवॉइड करना है, कोई भी चीज़ हो फ्रिज का बिल्कुल भी नहीं पीना है, पानी फ्रिज का बिल्कुल भी नहीं पीना है और आपको पानी 10 से 12 गिलास पीना ही पीना है। आपके बॉडी को डीहाइड्रेट आपको नहीं होने के बाद आपको डायरेक्ट ठंडा पानी बिल्कुल भी नहीं पीना है, आपको गुनगुना पानी पीना है। ठंडा पानी पीने से आपके पेल्विस एरिया की मसल लचीली नहीं होती है, आपकी मांसपेशियों में खिंचाव आ जाता है, कड़कपन आ जाता है, तो normal delivery के समय आपको काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इसके बाद आपको normal delivery आप चाहती हैं तो आपको वॉक करना चाहिए, बटरफ्लाई कर एक्सरसाइज करना चाहिए, आपको सीढ़ियों पे उतरना चढ़ना चाहिए और गर्म तासीर की चीज़ों का सेवन करना चाहिए, जिससे कि समय रहते आपका जो है सर्विक्स आसानी से खुले और आपकी normal delivery आसानी से हो जाए। इसके बाद आपके अंदर अगर डॉक्टर ने बताया है कि हीमोग्लोबिन ग्यारह पॉइंट से कम है तो इसको आप जल्दी से जल्दी ठीक कर लें। अगर आपके अंदर ब्लड की हीमोग्लोबिन की कमी रहेगी तो भी आपको normal delivery डॉक्टर नहीं कराएगा। इसके बाद अगर आपकी बीपी हाई रहेगी, शुगर हाई रहेगा, थायराइड हाई रहेगा, तो ये तीनों सिचुएशन में आपकी normal delivery नहीं हो पाएगी। क्योंकि अगर आप सात मंथ में आ गई हैं तो थोड़ा नमक का इंटेक कम करें, जिससे कि आपका बीपी नॉर्मल रहे। और शुगर के लिए डॉक्टर आपको दवा तो देता ही देता है, इसके लिए आप थोड़ा सा जो है चीनी का इस्तेमाल कम कीजिए। चीनी का इस्तेमाल कम करेंगी तो आपका शुगर लेवल मेंटेन रहेगा। इसके अलावा डिब्बा बंद मैदे की चीज़ें और बाहर की चाट, फुल्की, पकौड़ा, समोसा, ये सारी चीज़ों को खाना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये मौसम भी है बरसात का। अगर बाहर की चीज़ें आप खाएंगी तो आपको नुकसान करेगा, क्योंकि ये बारिश का मौसम है, तो बारिश के मौसम में बहुत से छोटे-छोटे बैक्टीरिया उत्पन्न हो जाते हैं जो कि आपके गर्भ में जाके आपके शिशु को भी नुकसान कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप normal delivery चाहती हैं तो अगर आप आस पड़ोस में जा रही हैं, किसी ने बता दिया कि मुझे बहुत पेन हुआ, बहुत दर्द हुआ normal delivery में, तो ये अपने माइंड में ना रखें, अपने माइंड सेट करें कि मुझे normal delivery ही कराना है। देखिए मित्रों, क्योंकि उनकी बॉडी अलग है और आपकी प्रेगनेंसी और आपकी बॉडी अलग है। ये नहीं है कि जो उनके साथ हुआ वो आपके साथ भी होगा। कितनी महिलाओं का आपने देखा होगा कि 24-24 घंटे दर्द उनका होता है, इसके बाद डिलीवरी होती है। कितनी महिलाओं का आपने ये भी देखा होगा कि तुरंत जाती हैं और पाँच छः घंटे में उनकी डिलीवरी हो जाती है। तो सबकी प्रेगनेंसी, सबकी बॉडी अलग-अलग होती है, सबकी प्रेगनेंसी और सबकी बॉडी एक जैसे नहीं होती है। हो सकता है कि आपके पड़ोस वाली को बहुत ज़्यादा पेन हुआ, आपको ना हो, तो आप ये अपने दिमाग से निकाल दीजिए और घबराए नहीं और स्ट्रेस नहीं लें। अगर स्ट्रेस लेंगी तो आपको हार्मोन उत्तेजित नहीं होंगे normal delivery वाले, जो अगर उत्तेजित नहीं होंगे तो normal delivery कहाँ से हो पाएगी। तो ये सारे चीज़ों को अगर आप ठीक कर लेती हैं और इन सारे चीज़ों को आप ख्याल करती हैं, समय रहते ठीक कर लेती हैं, तो आपको normal delivery हंड्रेड परसेंट होगी। इसको कोई आपको रोक नहीं सकता। वो अलग की बात है कि जब आप लेबर रूम में जा रही हैं तो उस समय सिचुएशन क्या बन रहा है, लेकिन ये सारे चीज़ें अगर आपके अंदर ठीक रहेगी तो आपको normal delivery ही होगी। तो समय है दो तीन महीने, आप अपने अंदर ये सारी चीज़ें अगर कमी है तो इसको ठीक करें और normal delivery के लिए आप तैयारी करें, normal delivery आपकी आसानी से हो जाएगी। ये I hope कि ये सारे सुझाव और सारे जो मैंने आपको टॉपिक बताया आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching, bye bye, धन्यवाद।